कंस फिल्म फेस्टिवल में बॉलिवूड हसीनाओं को जाने का कैसे मिल गया मौका कंस फिल्म फेस्टिवल में आखर इन बॉलिवूड हसीनाओं को कौन बुला लेता है आपने देखा होगा कि Bollywood की केबल कुछ heroines ही कंस film festival के red carpet पर चलती है बता दे कि जिसकी film और documentary कंस festival में दिखाई जाती है उन्हें ही यहाँ जाने का मौका मिलता है लेकिन ऐसी भी actress है जिनकी film में नहीं चलती वो भी वहाँ पहुच जाती है दरसल अगर किसी की film उस festival में नहीं चल रही है तो वहाँ जाने का और भी एक दूसरा रास्ता है वो है कोई brand उन्हें अप्रोच करें यह सभी actress किसी film के लिए नहीं बलकि brand की वज़े से वहाँ पहुच पाती है अगर सीधी भाशा में कहें तो यह heroines ब्रैंड के बुलावे पर वहाँ जाती है हर brand अलग-अलग actress को अप्रोच करता है क्योंकि कई brands इस festival के partner है एक्जामपल ले लीजे international cosmetic brand L'Oreal जो पारिस में पिछले कई सालों से कांस film festival का beauty partner है हर जगा अलग-अलग लोग इस product को lead करते हैं यानि अलग-अलग actresses को company ने brand ambassador चुना है L'Oreal Paris की brand ambassador आश्वरे राय और सोनव कपूर है इसलिए इन्हें इस festival में जाने का मौका मिलता है वेल आप दिपिका पादुकोन को भी सालों से इस festival का हिस्सा लेख रहे होंगे बताते कि दिपिका पिछले साल कंस festival में jury के तौर भी चुनी गई थी लेकिन उन्हें इस festival में पहुचने का मौका L'Oreal नहीं दिया है ये company अपने product के लिए इन actresses को sponsor करती है ये actress product को promote करने के लिए इस festival का हिस्सा बनती है L'Oreal इन्हें model के तौर पर product की value बढ़ाने के लिए बुलाता है कंस film festival में जाने के बाद ये heroines इनके brand को promote करती है इनका photo shoot होता है और ये red carpet पर walk करते हुए दिखाई देती है red carpet पर walk के समय दुन्या भर की media वहां मौझूत रहती है जो उटके dress style को cover करती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि अब तक सबसे ज्यादा इंडिया की तरफ से कौन सी actress इस festival का हिस्सा रही है वो नाम है अमिता बच्चन की बहू आश वर्या राय बच्चन एश साल 2002 से इस festival का हिस्सा रही है पहली बार एश किसी brand की तरफ से नहीं बलकि अपनी फिल्म देवदास की वज़े से वहां गई थी संजा लीला भनसाली की फिल्म देवदास की कंस फिल्म फेस्टिवल में स्क्रीनिंग हुई थी और साल 2003 में एश कंस की इंटरनेशनल जूरी में पहली भारतिय महिला सदस्य बनी थी उसके बाद से अब तक एश 18 बार कंस फिल्म फेस्टिवल में जा चुकी है वही पिछले साल जूरी में दिपिका भी चुनी जा चुकी है एश्वरे राई के सिवा इस इंटरनेशनल फेस्टिवल में दिपिका भडिकोन, कंगना रॉनौत के साथ और भी कई आक्रिसेस हिस्सा रह चुके है इस बार कंस फेस्टिवल में एक रिजिनल आटिस्ट यानि की हर्यानवी डांसा सपना चौधरी को भी देखा गया है कंस फेस्टिवल में सपना चौधरी ने 30 किलो का गाउन पहना जो लोगों ने काफी पसंद किया था इस साल 76th कंस फिल्म फेस्टिवल में मुरुनाल ठाकुर, मोनी रॉय, सानी लियोन और अनुशका शर्मा ने डेब्यू किया जिनकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुई रेड कापिट पर अब तक कौन-कौन सी आक्ट्रिसस अपना जलबा भी खेर चुकी है, चलिए मैं आपको बताती हूँ वॉलिवर्ड आक्ट्रिस पूजा हेग्रे को इस फेस्टिवल में जाने का मौका पिछले साल यानि कि 2022 में ही मिला है इसी साल पूजा हेग्रे पहली बार इस फेस्टिवल में रेड कापिट पर नज़र आई थी इन्होंने स्ट्रैपलेस गाउन पहना था जिसकी लंबी फेदर स्कर्ट थी पूजा का गाउन इंडिया में ही बनाय गया था पूजा की तस्वीरे सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुई थी साल 2022 में ही साउट अक्ट्रिस तमना भाट्या को भी पहली बार इस फेस्टिवल में जाने का मौका मिला था पहले दिन तमना भाट्या एक खुबसूरत ब्लाक और वाइट डिजाइन बाबल गाउन में नज़र आई थी और दूसरे दिन तमना ने ब्लाक थाई हाई स्लिट ड्रेस कैरी किया था हेली शा भी साल 2022 में पहली बार कंस फिल्म फेस्टिवल में पहुची और रेड कापिट पर वॉक करती नज़र आई हेली शा का ये पहला कंस फिल्म फेस्टिवल था हेली शा ग्रीन रंग के बेहत खुबसूरत गाउन में रेड कापिट पर पहुची थी हेली अपने फीचर फिल्म काया पलट के पोस्टर लॉंच के लिए कंस फिल्म फेस्टिवल में गई थी वॉलिवूड अक्ट्रस अधिती राउ हैद्री भी साल 2022 में कंस फिल्म फेस्टिवल का हिस्सा रही अधिती ने डाक पिंक कलर का एक गाउन कैरी किया था जिसमें वो पिंक हील्स और न्यूड मेकप में काफी खुबसूरत लग रही थी अधिती राउ विद्वो की तरफ से इस फेस्टिवल का हिस्सा बनी थी एक्ट्रिस हीना खान भी कंस फिल्म फेस्टिवल में काफी खुबसूरत नजर आई थी हीना को पहली बार साल 2019 में कंस फेस्टिवल में जाने का मौका मिला था हीना ने रेड कापिट में पिंक कलर का लॉंग गाउन कैरी किया था इस ड्रेस में हीना काफी सुन्दर लग रही थी खास बात यह है कि आक्टर नवाज उदिन सिदिकी को भी कंस फेस्टिवल में जाने का मौका मिला है पहली बार साल 2022 में नवाज उदिन कंस फेस्टिवल के रेड कापिट पर नजर आए थे ब्लैक सूट में वो काफी डैशिंग लग रहे थे वेल सोनम को पूर भी इस फेस्टिवल का हिस्सा रह चुकी है सोनम के हर लुक को फैंस ने काफी पसंद किया है सोनम को तो वैसे भी एक फैशन आइकॉन माना जाता है वैसे ज़रूरी नहीं है कि कंस फेस्टिवल में हिस्सा ले रहे सभी एक्ट्रिस की लुक को लोग पसंद ही करते हैं प्रियंका चोपड़ा के इस लुक का लोगों ने काफी मजाग बनाया था वो अपने इस लुक के लिए काफी ट्रोल भी हुई थी तो दोस्तों ये थे कुछ नाम जो कंस फेस्टिवल का हिस्सा बने है आपको इन में से किसका लोग सबसे ज्यादा पसंद आया हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईए